Hello everyone, welcome to MOBIUS CLASSES. आज हम लोग अपना नेक्स्ट पार्ट देखने जा रहे हैं। बेसिकली वीडियो थोड़ी बनाने में लेट हो गई, जैसा कि आपको पता है कि अभी मेरे पास मोबाइल है नहीं, तो जिसकी वजह से मैं शूट करने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है मुझे। तो उम्मीद करते हैं आप बातों को समझिएगा और उसी अकॉर्डिंग लेकर के चलिएगा, ठीक है। तो आज जो हम लोग अपना जो टॉपिक देखने वाले हैं, बेसिकली हम उन टॉपिक के बारे में जिक्र करेंगे जो टॉपिक हमें पढ़ना था, और हम लोगों ने रदरफोर्ड के बारे में पढ़ लिया था लास्ट क्लासेस में। उनके रदरफोर्ड के जो उन्होंने न्यूक्लियस की खोज की थी, ठीक है, तो वो हम लोगों ने पढ़ा। फिर हम लोगों ने नील्स बोर के बारे में भी पढ़ा था लास्ट वीडियो में, नील्स बोर की थ्योरी के बारे में जाना। तो आज कुछ ऐसे डेफिनेशंस जो हम लोग के नाइन क्लास में या बोल सकते हैं इस चैप्टर में जानने के लिए ज़रूरी हैं, उसके बारे में जिक्र करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो एक आता है हमारा टर्म एटॉमिक नंबर। क्या आता है आपका? एटॉमिक नंबर, ठीक है। थोड़ा सा चलने में ये प्रॉब्लम हो रहा है, ये पेन पता नहीं आज वर्क क्यों नहीं कर रहा सुबह से, तो उम्मीद करते हैं आप थोड़ा उसी अकॉर्डिंग समझोगे अच्छे से। तो जब भी अगर एटॉमिक नंबर की बात होती है, तो जब हम मैंने पढ़ाया था तो आपको ये मैं बताया था कि एटॉमिक नंबर किसी भी एलिमेंट, जो पीरियोडिक टेबल में टोटल 118 एलिमेंट्स होते हैं, तो इस सारे एलिमेंट्स का अगर हम बात करें तो सबका अपना अपना एटॉमिक नंबर होता है। और यही एटॉमिक नंबर जो होता है वो एक एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट से क्या करता है, डिस्टिंग्विश करता है, यानी कि अलग करता है, ठीक है। तो ये एटॉमिक नंबर है जिसके कारण हम सभी एटॉमिक नंबर को उसके एटॉमिक नंबर से जानते हैं। जैसे क्लास में अगर देख लो कि सारे बच्चे को रोल नंबर दिया जाता है, उस रोल नंबर के अकॉर्डिंग उन्हें कभी बुलाया जाता है, तो कैसे हम जानते हैं कि मेरा रोल नंबर फाइव है, किसी का सिक्स है, तो ये डिस्टिंग्विश कर रहा है ये चीज़ों को। तो यहाँ पे समझोगे कि एटॉमिक नंबर का मतलब क्या होता है, जितने भी नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, ठीक है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स अगर एक एलिमेंट में मौजूद हैं, एक एलिमेंट में मौजूद हैं, तो उसका क्या दिखा रहा है, वो उसका एटॉमिक नंबर। जैसे मान लो कि पाँच प्रोटॉन किसी एटम में मौजूद हैं तो पाँच उसका एटॉमिक नंबर होगा, किसी में दस हैं तो दस उसका क्या होगा, एटॉमिक नंबर होगा। तो ये चीज़ तो आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। एक चीज़ आप ध्यान से गौर से सुनोगे और समझोगे कि एटॉमिक नंबर को जनरली डिनोट करते हैं जेड से। किसके से? जेड से। It is denoted by Z, ठीक है। पेन वर्क नहीं कर रहा सही से तो उसको सम, समझ के चलिएगा उसी हिसाब से कि एटॉमिक नंबर अगर मान लो कार्बन, और कार्बन का बात करें, कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो इसको हम कार्बन को डिनोट करते हैं जेड इक्वल टू कितना, सिक्सटीन, सॉरी सिक्स, कितना सिक्स। कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सिक्स होता है। और उसी तरीके से सारे अगर एलिमेंट्स की बात करें, आपको एक से लेकर के बीस एलिमेंट का कम से कम आपको नाम याद रखना है।
और उसका एटॉमिक नंबर याद रखना है, हो सके तो उसका एटॉमिक मास भी याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में आपको उसका चार्ट मैं पीडीएफ में प्रोवाइड कर दूंगा, या कल तक इसी वीडियो में मैं पीडीएफ डाल दूंगा उसका, जिसमें आप एटॉमिक मास लिखा हुआ है, मेरा हैंड से खुद से बनाया हुआ है, वहाँ से लिखा हुआ है, और आपका उसमें एटॉमिक नंबर भी मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो आइए चलते हैं उसके बाद। तो यहाँ पे एटॉमिक नंबर का मतलब समझ गए। दूसरा जो टर्म आता है हमारा आता है एटॉमिक मास। क्या आता है हमारा? Atomic mass. एटॉमिक मास का मतलब क्या होता है? देखिए मास की बात कर रहे थे तो जब हम लोगों ने थ्योरी पढ़ रहा पढ़ रहे थे सारे चैप्टर्स का, तो उसके अकॉर्डिंग हमें पता चला था कि जो मास होता है कोई भी एलिमेंट का, वो डिपेंड करता है मतलब किस पे, number of protons plus number of neutrons, ठीक है। प्रोटॉन्स के साथ उसके जो न्यूट्रॉन्स जो मौजूद हैं, ठीक है, उसके न्यूट्रॉन्स जो मौजूद हैं उसके अकॉर्डिंग क्या करते हैं हम किसी भी एलिमेंट का मास डिटरमाइन करते हैं। यानी कि mass of an element depends upon the number of proton plus the number of neutrons present in an atom. एक एटम में जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स की मात्रा जितनी होती है और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की मात्रा जितनी होती है, ये दोनों मिला करके ही वो उसके मास के बराबर बनते हैं। जनरली आप अगर एलिमेंट्स को देखोगे तो लगभग जो उसका मास होता है ना उसके एटॉमिक नंबर के डबल होता है, ठीक है। कुछ में एक ज़्यादा हो जाता है, कुछ में एक कम हो जाता है। तो that is because the number of neutrons उसमें जो होते हैं कुछ उसमें ऊपर नीचे अप्रॉक्सीमेशन में जनरली वो दिया जाता है। लेकिन हम लोग अगर अब स्टडीज़ की के मद्देनज़र को रखते हुए समझे तो उसका एक एग्जैक्ट वैल्यू से मान लो किसी भी चीज़ का thirty nine point something something है उसका, तो उसको हम कह सकते हैं कि अराउंड फोर्टी उसका क्या होगा, मास होगा। तो एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू बना करके हम उसको याद करते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम तो ज़्यादा आपको कुछ बता नहीं पाऊँगा, ऑलरेडी लेट हो चुका है। तो इसके इसके बाद आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको कुछ सिखाने जा रहा हूँ मैं कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है और कैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को हम लोग बनाएंगे। तो अगर सबसे पहले हम उसको हेडिंग दे दें कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या होता है फिर से बता दे रहा हूँ। जब हम लोग पढ़ रहे थे नील्स बोर की थ्योरी, तो वहाँ पे हम लोगों ने एक फॉर्मूला को पढ़ा था टू एन स्क्वायर, याद है कि जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं सब अपने अपने ऑर्बिट या शेल्स में क्या करते हैं, एटम के न्यूक्लियस के राउंड रिवॉल्व करते हैं। ये हम लोगों ने पढ़ा था, जिसमें मैंने बताया था कि सबसे अंदर सारे ऑर्बिट्स का नाम दिया गया था K shell, L shell, M shell और एन शेल, जिसमें अंदर में दो होते हैं, फिर आठ होते हैं, फिर अठारह होते हैं, फिर कितने बत्तीस होते हैं, मतलब थर्टी टू। तो ऐसे ही करके सोन ये चलते चला जाता है, ठीक है, चलते चला जाता है। इसका फॉर्मूला होता है के जो होता है हमारा फर्स्ट सेल होता है, ठीक है, ये हमारा फर्स्ट सेल होता है। तो यहाँ पे एन जो होता है हमारा नंबर ऑफ सेल होता है, तो एन पे वन का square one, one into two two. L का देख लो तो एल में देखेंगे कि यहाँ पे ये दो सेकेंड सेल है ये, ठीक है, ये आपका सेकंड शेल है। तो यहाँ पे देखोगे टू का स्क्वायर करोगे तो फोर और फोर इंटू टू एट, यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो एट हो जाएगा। उसी तरीके से थर्ड शेल और उसी तरीके से ये फोर्थ शेल। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो सबसे पहले हम एक एक करके यहाँ पे ये देखना है कि कैसे एक एटम में इलेक्ट्रॉन्स का अरेंजमेंट होता है। ठीक है, जैसा आपको मैंने बताया था कि जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट जो होते हैं वो उसमें क्या होता है, एनर्जी लेवल उसका ज़्यादा होता है, हाईएस्ट एनर्जी लेवल होता है, और जो इनर मोस्ट ऑर्बिट होता है उसमें एनर्जी लेवल क्या होता है, कम होता है। जब मैंने नील्स बोर की थ्योरी को एक्सप्लेन कर रहा था तब मैंने ये चीज़ आपको बताया था। ठीक है, तो वन बाई वन करके हम कुछ एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लेते हैं जिसके ज़रिए हम समझ समझेंगे कि कैसे आखिर अरेंज होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम एक अपना जाना माना एलिमेंट का नाम लेते हैं जिसका नाम क्या है, कार्बन। ठीक है, कार्बन। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है आपका, छः, और एटॉमिक मास कितना होता है, बारह। एक चीज़ देखो रह गया ऊपर में, जब मैं एटॉमिक मास बता रहा था, एटॉमिक मास को इसको डिनोट करते हैं ए से, डिनोटेड बाय ए। ठीक है, ए से इसको क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। ये काट दो, लग रहा है स्टार बना दिए। ए से डिनोट करते हैं और एटॉमिक नंबर को जेड से। तो ये समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे हमें एटॉमिक मास से लेना देना नहीं है। जब भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो निकलता है वो सीधा सीधी किस पे निकलता है आपका, एटॉमिक नंबर पे। किस पे निकलता है आपका, एटॉमिक नंबर पे। तो यहाँ पे एक अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाना चाहें तो देखिएगा कैसे बनता है और उसको हम लोग समझ के चलेंगे। तो यहाँ पे जैसे क्या करेंगे, यहाँ पे हम क्या किए, सेंटर में यहाँ पे न्यूक्लियस ले लिए। ठीक है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैंने बताया कि इसको क्या करो कि इनर में कितना होता है, दो, तो यहाँ पे दो रख दिए। फिर कितना यहाँ पे टोटल तो छः ही था ना, इस छः के हिसाब से करना, ये बारह को एकदम ध्यान से हटा दो, ये मैंने जानकारी के लिए दिया। छः का पहला अब अगर दो चला गया तो कितना बचा, चार। कितना बचा इसका, चार बचा। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे तो ये तो हो गया आपका लास्ट सेल, ये हो गया फर्स्ट सेल, यानी कि के सेल हो गया ये एल सेल। इसमें टोटल कितने सेल हो गए आपके, दो सेल हो गए। कितने सेल हो गए आपके, दो। ठीक है, अब देखो तो फर्स्ट ऑर्बिट इस तरीके से हमने बना दिया, सेकंड ऑर्बिट इस तरीके से हमने बना दिया। फर्स्ट ऑर्बिट में हमें शो करना है कि यहाँ पे कितने थे, दो इलेक्ट्रॉन्स। कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन्स, और दूसरे में कितने हैं, चार, एक दो तीन और चार। तो ये आपका क्या बन गया, आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बन गया किसका, कार्बन का। किसका बन गया, कार्बन का। ठीक है, तो ये था हमारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अगर आपको बनाने आएगा तो इस तरीके से फिगर में आप ये दिखाओगे, उसके बाद बता दोगे कि के सेल में कितने हैं और एल सेल में कितने हैं। ठीक है, के सेल में कितने और एल सेल में कितने हैं। उसी तरीके से एक और मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ सोडियम। ये सारे का एटॉमिक नंबर आपको याद रखना है, तो ये हम नेक्स्ट स्लाइड में करते हैं, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि वहाँ पे आपको ये भी दिखेगा। देखो सोडियम की अगर हम बात करें तो सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना है? देखो 11 होता है, यहाँ पे देख लो, ठीक है, 11 होता है। और इसका वैल्यू जो होता है 23 के अराउंड हम लोग लेते हैं, 22.98 है ना, तो इसको 23 लेते हैं हम लोग वैल्यू में मास को, ठीक है। तो मास का लिस्ट आपको हम दे देंगे, उसमें एग्जैक्ट वैल्यू आपका दिया हुआ रहेगा, ठीक है, जो हमें पढ़ करके चलना है, क्योंकि इतना सारा डेसिमल्स याद रखना मुश्किल है, तो उसके हिसाब से हम लोग चलेंगे। तो सोडियम का अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो सोडियम का एटॉमिक नंबर Z हो गया कितना, 11। तो इनर मोस्ट ऑर्बिट में 2 8, दूसरा में तो 8 होता है, और 2 8 10 हो गया तो कितना बच गया, 1। तो अब इसका जो हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे, इस तरह ये न्यूक्लियस हो गया, ये फर्स्ट ऑर्बिट, इसमें तो 2 है, 2 डाल दिए, ये हमारा सेकंड ऑर्बिट, 1 2 3 4 5 6 7 और 8, ठीक है। उसके बाद एक और ऑर्बिट बनेगा जिसमें देखो लास्ट ऑर्बिट में कितने आपका एक इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है, कितना इलेक्ट्रॉन, तो ये आपका हो गया कि के शेल में आपके 2 हो गए, एल शेल में 8 और एम शेल में 1। तो ये आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इस तरीके से आप इसको बताओगे, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आया, उम्मीद करते हैं अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। चलो कुछ और एलिमेंट ले लेते हैं एक आध, ताकि आपको बनाने में थोड़ा सा आसानी हो, ठीक है। तो चलो बात करते हैं किसके ले ले, चलो कोई भी उठा लो नीचे से, चलो आर्गन ही लेते हैं, 18 नंबर, ठीक है। तो आर्गन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे इसका 2 8 10 और ये कितना 8 हो गया, 18। तो यहाँ पे जो 2 8 हम लोग जो 8 ऐसे निकालते हैं ना, ये जो सारा हमें पता है कि ये के है, ये एल है, ये एम है, ये एन है, तो इसका मतलब क्या, जितना आदमी का खाने का कैपेसिटी होगा उतना ही खाएगा। तो के का 2 में पेट भर जाता है, एल का 8 में, एम का 18 में और एन का 32 में, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे आर्गन का, अगर इसका मेटा ये बनाएंगे तो देखोगे पहला ऑर्बिट ले लिए, दूसरा ऑर्बिट ले लिए और ये तीसरा ऑर्बिट ले लिए। तो पहले ऑर्बिट में हम लोगों ने कितने को रखा, 2 को रखा, दूसरे ऑर्बिट में 8, क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है 4 5 6 7 और 8, फिर भी इसमें कितना 8 3 4 5 6 7 और 8, ठीक है। तो ये इसका के शेल में हो गया 2 ठो, एल शेल में 8 और एम में 8। तो ये आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकल गया, ठीक है। तो ये चीज़ तो आपको समझ में आ रहा है। कुछ क्वेश्चंस आपको देंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालने के लिए, तो आप लोग निकालिएगा और समझिएगा कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। तो आज कुछ एक टर्म आपको बता दे कि जो भी इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, जो भी इलेक्ट्रॉन्स जो लास्ट ऑर्बिट में पाए जाते हैं ना, ठीक है, लास्ट ऑर्बिट में पाए जाते हैं, वो उसका क्या कहलाता है आपका वैलेंस इलेक्ट्रॉन। क्या कहलाता है उसका, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, याद रखिएगा।
जो भी इलेक्ट्रॉन्स उसके लास्ट ऑर्बिट में पाए जाते हैं उसका क्या कहलाता है, वो आपका वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे अगर एक डेफिनेशन हम लिखना चाहें कि व्हाट इज वैलेंस इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे दो शब्द आता है कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है और वैलेंसी क्या होता है। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन का मतलब होता है the number of electrons in the outermost orbit of the shell. एक ऑर्बिट में या बोल सकते हैं एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में, जो हम बात कर सकते हैं कि लास्ट ऑर्बिट में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं वो उसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहलाता है। यानी कि the number of electrons present in the outermost orbit of the shell, outermost orbit of the shell. ये लास्ट ऑर्बिट में जितने भी इलेक्ट्रॉन, यानी कि देख सकते हो सबका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाए, ये लास्ट वाला देखो यहाँ पे, ये सारा लास्ट वाला जो ऑर्बिट है ना, ये सब क्या, इसमें जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या कहलाते हैं हमारे वैलेंस इलेक्ट्रॉन। जैसे अगर हम ये अभी हम जिसका फिगर बनाए आर्गन का, तो आर्गन में आठ है ना इसका, ठीक है, तो ये आपका इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा आर्गन का, ठीक है। सोडियम का एक था लास्ट में तो एक हो जाएगा, कार्बन का चार था तो चार हो जाएगा। तो लास्ट ऑर्बिट में जितने बचते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं उसको, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो ये चीज़ आपको समझ में आ रहा हो कि हम क्या बताना चाह रहे हैं। और वैलेंसी का मतलब क्या होता है, देखिएगा, वैलेंसी का मतलब होता है कि जो भी इलेक्ट्रॉन या एक एटम के अंदर जो भी एलिमेंट जो होते हैं जो कि अपना बॉन्डिंग बनाते हैं, ठीक है, बॉन्डिंग बनाते हैं या ताकि अपना ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए। जैसे हम बात करें, आगे आपको पढ़ाएँगे तो वैलेंसी आपको समझ में आएगा, सर आप क्या बता रहे हैं हमको तो अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा। वैलेंसी आप अभी सिर्फ डेफिनेशन अभी हम आपको लिख रहे हैं वो समझो, क्योंकि आपको इसके लिए आपको ये बॉन्डिंग समझना होगा कि एलिमेंट के अंदर या एटम्स के अंदर बॉन्डिंग किस तरीके का होता है। तो जब बॉन्डिंग आप लोग थोड़ा सा आपको हम बताएँगे नेक्स्ट क्लास में तो आपको वैलेंसी पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा, ये मेरा गारंटी है, ठीक है। तो अभी सिर्फ आपका इसका डेफिनेशन समझोगे कि वैसा कैपेसिटी, ठीक है, किसी भी एटम का जिसके ज़रिए एटम किसके अंदर होता है, ऑफ एन एलिमेंट, जिसके ज़रिए वो क्या करता है, वो फॉर्म करता है केमिकल बॉन्ड। क्या बनाता है, chemical bonds is known as valency, is known as valency. तो ये चीज़ आपको वैलेंसी के बारे में आपको समझ में आया होगा, वैलेंसी के बारे में समझ में आया होगा। एक चीज़ आपको और यहाँ पे समझा दे रहे हैं, जैसे देखो आपको अभी इसमें बोलिए सर इसमें अंतर क्या है। जैसे मान लो एकदम सिंपल सा उदाहरण देते हैं आपको, मान लो यहाँ पे ये हम हैं ए और यहाँ पे ये आप हैं बी, ठीक है। अब हम आपको बोले कि मेरे पास बाबू क्या है ना कि नौ रुपया है, ठीक है, और आपके पास क्या है, एक रुपया है।
समझ में आ रहा होगा हम क्या एग्जांपल दे रहे हैं। तो अगर हमको एक लेज का पैकेट खरीदना है, जनरली लाल कलर या ऑरेंज कलर ले लेते हैं, दिखेगा थोड़ा। लेज का पैकेट अगर हमको लेना है, ठीक है, लेज अगर साल्टी वाला ले रहे हैं, लो येलो येलो दिखेगा, ठीक है। तो अगर हमको एक लेज लेना है वहाँ पे, तो हमको ध्यान रखना होगा कि ये मान लो अगर हम हैं मी और एक ये हैं आप लोग, यानी कि स्टूडेंट लिख देते हैं, चलिए यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर हमको लेज लेना है तो हमें ध्यान रखना होगा कि ये अगर मेरे पास नौ रुपया है तो हम आपसे चाहेंगे तो एक रुपया ले सकते हैं और आपको उसी लेज में से थोड़ा सा आपको भी दे देंगे, तो वो बेनिफिट होगा। आप मेरे से नौ नहीं ले सकते क्योंकि मेरे पास पैसा ज़्यादा है, तो जो कम रहेगा ना वो क्या करेगा, वो देने का काम करेगा। क्या करेगा, देने का काम, ताकि एक आदमी का, अब देखो बात है ना कि एक साहब जैसे कहावत है कोरोना वायरस का केस चल रहा है, तो यहाँ पे भी ऐसा हाल है कि अगर एक मरने से अगर दस लोग या सौ लोग बचते हैं तो एक का मरना लाजिम है ना। तो बस वही चीज़ यहाँ पे लेके चलो, ये नौ है, अगर ये एक इसको दे देगा तो इसके पास यानी कि मेरे पास मान लो कि दस हो जाएगा, तो हम ये पैकेट क्या करेंगे, ले पाएंगे। अब हो सकता है मेरे दिल में अगर माया जगेगा तो आपको भी इसमें शेयर कर देंगे कुछ, ठीक है। तो ये क्या होगा कि यहाँ पे आपको ही बेनिफिट हो गया और हमको ही बेनिफिट हो गया। तो समझो अपना पेट भरने के लिए जितना रुपया ले रहा है और दे रहा है वो चीज़ क्या कहलाता है, उसका वैलेंसी। क्या कहलाता है, वैलेंसी। मतलब ये एक इससे ले लिए ना, सारे स्टूडेंट से एक ये क्या कर लिए, कोई बच्चे से ले लिए हम, ताकि हम अपना ऑक्टेट या अपना ऑर्बिट को या अपना पेट को भर सके लेज से। तो यहाँ पे ये चीज़ क्या कहलाया आपका, वैलेंसी। क्या कहलाया आपका, वैलेंसी। तो यहाँ पे जितना वो चीज़ लिया ना, जितना वो उसका वैलेंसी कहलाएगा। यानी कि अगर हम बात करें सोडियम की, दो आठ और एक, तो ये एक क्या कर देगा, ये दे दिया उसको, क्या कर दिया, दे दिया। तो एक उसका ये क्या हो गया, दे दिया और ले दिया या ले लिया, तो ये चीज़ इसका ये वैलेंसी कहलाएगा। अब बोलिएगा सर आप इसको तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी बताए थे, तो वैलेंस, वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितने भी लास्ट ऑर्बिट में है वो तो रहे कहीं। वैलेंसी का केस अलग है कि अगर किसी में एक शेयरिंग कर रहा है तो एक का वैलेंसी एक होगा, दो का वैलेंसी दो होगा, तीन का वैलेंसी तीन होगा, चार का वैलेंसी चार होगा। अब यहां से केस समझना, वैलेंसी is no, कभी भी क्या होता है, ग्रेटर नहीं होता है फोर से, ग्रेटर नहीं होगा than four, valency never greater than four, चार से बड़ा नहीं होगा। तो जब अगर पांच होगा वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो देखो आठ, आठ ऑक्टेट में आठ पूरा होना चाहिए, तो आठ पूरा होने के लिए इसको कितना चाहिए, तीन ना, तो तीन इसका वैलेंसी होगा, इधर वाला सारा वैलेंसी है।
और इधर वाला आपका वैलेंस इलेक्ट्रॉन मान लो, ठीक है। छः अगर रहता तो, तो दो, इसको कितना चाहिए पूरा करने के लिए, दो ना, तो दो इसका वैलेंसी होगा। सात रहता तो कितना चाहिए, एक, तो एक इसका क्या होगा, वैलेंसी। और अगर आठ है किसी का तो आठ में तो पेट भरा हुआ ही भाई, अब हम मेरा पेट पूरा लेस हम खा ही लिए तो अब हमको लेस खाने का मन करेगा क्या, पेट एकदम फुल है, तब इस कंडीशन में इसका वैलेंसी क्या होगा, जीरो। तो जो नोबल गैसेस जो होते हैं ना, ठीक है, पीरियोडिक टेबल में, लाइक आपका neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सब सारा आपका कहलाता है क्या चीज में आपका इनर्ट गैस, और इसका सारे का वैलेंसी जीरो होता है, सारे का वैलेंसी जीरो होता है। तो बस अभी इतना समझ के चलना, ज़्यादा आपको टेंशन नहीं लेना है सर आप क्या क्या बता दिए हमको तो कुछ पता नहीं चला। स्टार्टिंग में आपको एटॉमिक नंबर बताएं वो याद रखोगे, एटॉमिक मास बताएं वो याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताएं वो याद रखिएगा, वैलेंस इलेक्ट्रॉन बताएं वो याद रखोगे, और वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन में वैलेंसी क्या है वो याद रखिएगा, लेन देन वाला। और अगर आपको कंफ्यूजन है वैलेंस और वैलेंसी में, वैलेंस इलेक्ट्रॉन में, तो ये छोड़ दीजिए मेरे लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको फिर से कवर अप करेंगे, ताकि आज का वीडियो हम ज़्यादा लंबा ना कर रहे हैं। उसमें हम आपको वैलेंसी के टाइप्स वगैरह भी बताएंगे, तो वैलेंसी को अच्छे से समझाएंगे। उसमें आपको इलेक्ट्रोवैलेंसी, कोवैलेंसी, आइसोटोप्स, आइसोबार्स, ये सब पढ़ना है। उसके बाद आपका चैप्टर पूरी तरीके से क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको सेशन समझ में आया होगा और अच्छे से समझ में आया होगा। अगर समझ में आएगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और हो सकता है अभी मैं आप लोग का थोड़ा कमेंट वगैरह देख नहीं पा रहा हूँ, या कमेंट देख लूँगा तो आपका ये, अ, होमवर्क वगैरह अच्छे तरीके से चेक नहीं कर पा रहा हूँ, या बहुत दिन से चेक भी नहीं हुआ होगा, रीज़न की मोबाइल है नहीं तो भी थोड़ा दिक्कत है। तो आप उसके हिसाब से चलिए और जिस तरीके का कंटेंट आपको मिल रहा है उसको आप पढ़ते जाओ। आपका ये केमिस्ट्री का चैप्टर फोर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से कंप्लीट अप हो जाएगा। उसके बाद हम लोग थर्ड चैप्टर पे चलेंगे, ठीक है। तो कोई भी दिक्कत होगा तो आप पर्सनली मेरे नंबर पे, आप ये नंबर ऊपर में मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, फर्स्ट स्लाइड में ये नंबर पे आप हमको कॉल बैक कर सकते हो। ये नंबर मेरा ऑन है। अगर किसी को भी किसी तरीके का दिक्कत है या आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही है तो शर्माना मत, बेझिझक आप इस नंबर पे कॉल कर लो, आपका डाउट हम क्लियर कर देंगे, ठीक है। ये वाला नंबर ऑन है मेरा, आप कॉल करोगे, व्हाट्सअप नहीं है, सिर्फ कॉलिंग के लिए ऑन है, तो कॉल करोगे आपको हम डाउट क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो वीडियो को एंड कर रहे हैं, उम्मीद करते हैं आपको सेशन समझ में आएगा अच्छे से। लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में थोड़ा शेयर भी कर दिया कीजिए, ठीक है। उससे बेनिफिट थोड़ा हमको मिलेगा कि कम से कम वीडियो मेरा पहुंच रहा है, किसी का भला हो रहा है इससे, ठीक है। तो शेयर कर दीजिएगा, ठीक है।